थो स्ट्रेलिया की तो वह सारे सवास स्ट्रोडन्स के रहते हैं कि जिस तरह से इतना स्ट्रिक्ट नजर आ रहा 干ारे तो कैसे समझें कि एक हम उस्ट्रेल के लिए चाहिए खुद अपी सल्फ असेस्मेंट भी करनी चाहिए कि हम हमें अप्लाई करना चाहिए कि नहीं अस्ट्रेलिया के लिए तांकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और आप और अच्छी ऑप्शिन पर भी काम कर सके तो आज बहुत ही ध्यान से सुनिए और देखिएगा य लेकर पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे नाविगेटर्स ओवरसीज से वीजा एक्सपर्ट मिस्स उपीना गोल मैम हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है मैम नमस्कार नमस्कार तो आप सभी जानते हैं कि मैम का तकरीबन 27-28 सालों का experience और उसी के चलते ही आज हम मैम से information ये लेंगे कि मैम आप ज़रू स्टूडेंट्स को guide कीजिए इस बात को लेकर क्योंकि हर स्टूडेंट चाहते हैं कि मैं Australia apply करूं मेरा वीजा लग जाए लेकिन हर एक स्टूडेंट Australia के लिजिबल नहीं है जैनून स्टूडेंट की परिभाशा भी ज़रूर समझ सकता है हर जो जो latest trend है Australia का वो थोड़ा tough नजर आ रहा है अब tough में क्या है कि जो students की IELTS score बहुत अच्छा है CBSC ICSC से पढ़े हूँ है not state board state board जो पंजाब और हर्याना के अलावा उनके accepted हैं लेकिन हमारी कोशिश है CBSC और ICSC वाले बच्चे medical, non-medical या जिनके subjects बहुत अच्छे हैं arts में जिनका painting या language course है वो मत apply करें बिल्कुल भी आपका time waste होगा आपके अगर subjects बहुत अच्छे हैं main four subjects जिसमें language count नहीं होती है या कोई भी ऐसा subject है जो extra है वो count नहीं होता है main four subjects knowledge in non-medical वाला है तो math, English और physics, chemistry जो ऐसे main four subjects है उन में minimum जो percentage है वो 65% होनी चाहिए या 60% minimum ठीक है और IELTS 6.5 band या 6 band minimum होना चाहिए डिपेंड करता है university और college पे किसमें जा रहे हैं यह academic हो गया अब अगर graduation वाला student है तो वो 6.5 not less than 6 की requirement है IELTS score या PT equivalent TOEFL भी उसी के equivalency से चलेगा इनका अगर आपका percentage की बात करें section 1, 2, 3, 3 तीन university हों में divide किया गया है किसी भी university की यह 60% से काम लेते नहीं अगर section 3 है तो 65% section 1 or 2 है तो 60% से काम नहीं ले रहे हैं तो जो graduation और under graduation आप ये दोनों मान के चलिए कि इनको profile बहुत अच्छा चाहिए अब अगर graduate बच्चा masters में जा रहा है तो हम बात करेंगे अगर वो कहीं काम कर रहा उसका कोई gap उसका genuine experience होना चाहिए उसका genuine experience के साथ आप जो company's account में उसको salary आनी चाहिए ये नहीं कि उन्होंने कोई experience बनवा लिया कहीं से और वो सब नहीं चलेगा बिल्कुल नहीं चलेगा इस समय जो महावल और वैसे भी नहीं बनाना चाहिए गले documents आप बिल्कुल भी नहीं बनाने चाहिए financials अगर आपके पुराने हैं या one year fees देके पंदरा लाग जितने आपको living expenses three months old शो करने हैं आपके वो होने चाहिए अगर बहुत अच्छे extraordinary case है कि जिसमें university अगर spouse को लेने को तैयार है तो spouse के साथ apply करें तो ये सारी चीज़ें जो हैं जहां आपका gap plus two all student का gap बिल्कुल नहीं होना चाहिए सब्जेक्ट चारों में आपकी percentage अच्छी होने चाहिए आइल्स आपका अच्छा होना चाहिए पेरेंट्स की income more than twelve lakh इस टाइम देख रहे हैं ठीक है इन अब आपका जो financials तो मैंने का one year का आप देखे और living expenses आप three months old शो कर सकते हैं या bank loan शो कर सकते हैं courses भी अगर आप अच्छे लोगे business के अलावा अगर आप लेते हो कोई health का course लेते हो it related अच्छे course लेते हो cyber security लो artificial intelligence लो business analytics लो cloud computing उसमें visa rejection के chances बहुत कम है आपकी university अच्छी हो आपका course अच्छा हो financial document ठीक हो आपका academic record ठीक हो तो आपका rejection के chances नहीं है जी जी बिल्कुल और मैम last में जुरूर जो भी students के सवाल हमारे पास आ रहे हैं 22% वालों के लिए वालों के कि वो अभी apply कर सकते हैं या फिर उनके लिए chances ना के बराबर दिखते हैं नहीं हर जो मैं किसी भी ऐसे बच्चे को stem guide नहीं करूंगे कि जो इस टाइप के profile हो प्लीज आस्ट्रेलिया के लिए profile में कोई कमी ना हो फिर वीजा chances नहीं तो बच्चे का बहुत loss होता है बिल्कुल सो स्टुडेंट्स को यह बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि ऐस्ट्रेलिया क्लियर कट अपनी प्रोफाइल्स को लेकर के हम ऐसी प्रोफाइल्स को वीजा देंगे और जो स्टुडेंट्स जैसे कि हम बात करें 22 पास रोटा हैं से पहले कि उनके लिए कोई चांसेज दिखते ही नहीं हैं लेकिन फिर भी अगर स्टुडेंट्स के बार अप्लाई करते हैं के देखते हैं शायद तो शायद वाली कोई यहाँ पर स्पेस ही नहीं है तो इसलिए स्टुडेंस विरकूल अच्छी तरह से समझ लें कि जो फिक्चर की है ऐस्ट्रेलिया कि जो गाइड लैंस उसके अकॉर्डिंग ली आगे बड़े जैनुवन स्टुडेंट है रीसेंट पास आउट है फंड को लेकर और अपने कोर्से इसको लेकर आप अवेर हैं तो आगे बड़े आपको कुछ सेल्फ असेस्मेंट भी करवानी चाहिए माहिर सला चाहिए तो जुरूर जो नंबर डिस्प्लेय एस पर कॉल करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं अच्छा होगा अगर आप अपने डॉक्मेंट्स लेकर नेविगेटर्स ओवरसीज के ओफिस आएं वर्टसब भी कर सकते ह हैं असेस्मेंट करवाएं राइट ऑप्शिंस के बारे में जाने और उसी के अकॉर्डिंगली टाइमली अप्लाई करके अपना वीजा हासल करें बहुत थैंक्स मैम आपने कई पॉइंट्स स्टुडेंट्स को आज गाइड किये हैं जिन पर ध्यान रखें तो स्टुडें